मोधी जी ने उनका जो टीम है वो सरवे कर चुकी है कि हमारी जो पार्टी है वो मद्यपरदेश में हार रही है देखें इंडियन एर लाइन्स भारत सरकार की थी जोतिरात सिंधिया जी को उन्होंने बना दे उड्डेन मंत्री अब उनके पात तो हवाई जहाजे नहीं है बिना हवाई जहाजे का मंत्राल है उनको दे दिया क्योंको रोतन टाटा ले गए वापस तो दिकत का बाद मोधी जी ने उनका जो टीम है वो सरवे कर चुकी है कि हमारी जो पार्टी है वो मद्यपर्देश में हार रही है जी इसके लिए वहाँ पर जो चुनाव लड़ने के लिए ये कंडिडेट मिल नहीं रहे है जैसे करनाटका में हुआ था वही दसा यहां पाइदा हो गई है इसलिए वह मंत्रियों को बोलें तुम चुनाव लड़ो तुमारा प्रभाव थोड़ा ज्यादा रहेगा ये जो बदलाव की बयार चल चुकी है ये थमने वाली नहीं है चाहे वह सांसद हो चाहे मंत्री हो सबको भगाया जाएगा अचाहे में ठीकी इसमति हिरानी हो सबको जनता ने तैंकर लिया है कि जो भी हमारे लिए काम नहीं करेगा उसको भगा दिया जाएगा दिनेश मिश्रा जी एक बात बताईएगा टिकेट के लिए तो नेता मार मारे जाते हैं यहां तो टिकेट बु सरकार की थी जोतिरत संधिया जी को उन्होंने बना दे उड्डेन मंत्री अब उनके पात तो हवाई जहाजे नहीं है बिना हवाई जहाजे का मंत्रा ले उनको दे दिया क्योंको रोतन टाटा ले गए वापस ठीक है अब वहाँ पर जिसकी खुद मालिक की ही आइसियत नही पसंद नहीं करता आप जो सांसाद हो चुका है वह जो है बिधान सभा का चुनाव पंचायत का चुनाव और ग्राम मुहले का चुनाव तो नहीं लड़ेगा यह का रहे हैं निरमल मन जनसो महिपावा महिं कपट छल चिद्रन भावा यह हनुमान जी के सब्द हैं तो हनुम करके इन्होंने किया था उसका हिसाब जनता करेगी और अब की बार साइद नरेंद्र मोदिया केंद्रिय सत्ता के लोग आएंगे मद्य प्रदेश में तो जनता हो सकता है जूतों से बहुचार करें उनके पहले तो मैं आपको नमस्कार करता हूं दूसरी चीज यह है कि जन इन्होंने सफेद जूट बोला है और 9 साल में इन्होंने जो सफेद जूट बोला है नव दूनी 18 साल का हिसाब लेगी हो सकता है गुजरात परदेश में जब रहे हैं तब भी का हिसाब लेगी